आजका ये बजेट इंट्रिम बजेट तो है भी लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है। इस बजेट में continuity का confidence है। ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को empower करेगा। निर्मला जी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है। इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है। मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्षाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है। बजेट में दो महत्पपूर नीड़े ले गए हैं। रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपय का फंड बनाने की गोशना की गई है। बजेट में स्टार्ट अप्स को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है। साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए है। कैपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपय की एतिहासिक उंचाई दी गई है। अर्थ सास्तियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है। इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अवसर तयार होंगे। बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बना कर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया। इससे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोडों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा। साथियों हम एक बड़ा लक्ष ताय करते हैं। उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं। गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड चेंदि घर बनाये। हमने दो करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा था। अधर तीन करोड लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है। आईशमान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है। अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा। साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दें। उनके लिए आएके नए अउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है। रूप टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप टॉप के माद्दम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी। इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को पंद्रा से बीस हजार प्रतिवर्श की आए भी होगी। और हर परिवार को होगी। साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है। उससे मद्द्वर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी रात मिलेगी। पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी। आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्पवां और बड़े निर्णे लिए गए हैं। नेनो डीएपी का उप्योग हो। पश्वों के लिए नई योजना हो। पीएम मत्स संपदा योजना का विस्तार हो। और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो। इससे किसानों की आयवढ़ोगी और खर्च कम होगा। मैं एक बार फिर सभी देश वाजासिक बजेट के लिए शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। बजय कि झायाओ पूने पूनीड़ इससे कि लिए विए अप्रच कामना मत्साव से लिए-वाज ऑन्यवाद्द बढ़ की लिए जोड़ धनेशगा याज़ ए सिल झाया इन. And Sanjay, if you can, okay, let me bring Harish in then, you know, Nikhil, let's, you know, while we're waiting for our next guest to join in, Nikhil, a quick word from you on what the Prime Minister is saying. Look, he's always said that I have only four cast. Garib, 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 right? And once again, he's now basically saying that I believe that this budget is meant for the betterment of the poor, of the women, the lakpati didis. .